हेलो एवरीवन, मैं Mithun Singh स्वागत करता हूं आप सभी का। आशा करता हूं आप सभी बहुत अच्छे होंगे। ARMY PUBLIC SCHOOL के लिए टोटल 180 वीडियोस बनाई जाएगी CURRENT AFFAIRS के लिए। अगर आपने पहले यानी कि क्लास वन से नहीं देखा है वीडियो को ना, तो जाकर प्लेलिस्ट से उसे जरूर देख लीजिए। तो चलिए आज की क्लास को हम लोग स्टार्ट करते हैं। वेरी फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, एनएसए। देखिए एनएसए का मतलब होता है नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र, जो कि हमारे देश के कौन है, अजीत डोभाल, जो कि हाल में ही राष्ट्रीय रक्षा यूनिवर्सिटी जो कि लवड़ में है वहाँ पे इन्होंने दौरा किया है। अब आपको बस ये बताना है ये यूनिवर्सिटी लवड़ में है, ये किस स्टेट में पड़ता है, केरला, महाराष्ट्र, तमिलनाडु या गुजरात। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा यहाँ से देख सकते हो, NSA Ajit Doval visits Rashtriya Raksha university. बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से, याद रखिएगा। ये गांधीनगर गुजरात में है। कहाँ पर है? गांधीनगर गुजरात में। और गुजरात से याद आया, आप लोगों को बताना है कि गुजरात के जो सीएम है ना, चीफ मिनिस्टर, उनका नाम आप नीचे कमेंट करके बता दीजिए। और हो सके तो आप लोग केरला, महाराष्ट्र, तमिलनाडु और गुजरात चारों चारों स्टेट का जो है सीएम के नाम जो है नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। यहाँ से देख लीजिए, रबाब फातिमा जो कि उनको अपॉइंट किया गया है यूएन अंडर सेक्रेटरी जनरल के द्वारा। अब वो किस कंट्री से बिलोंग करती है, भारत, बांग्लादेश, सऊदी अरब या पाकिस्तान। तो देखिए इसका जो राइट आंसर है, देखिए रबाबा फातिमा जो है ये बनी हुई है, ये इनका जो अपना खुद का जो स्टेट है ये बांग्लादेश है। यहाँ से आप देख पाओगे Bangladesh is the right answer. तो यहाँ पे ऑप्शन जो होगा आपका option B is the right answer. B के साथ आपको जाना था, बांग्लादेश इसका राइट आंसर हो जाएगा। बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने ये रहा, यूरोपियन सेंट्रल बैंक। देखिए पूरे यूरोप में जो भी कंट्रीज है ना, उनका एक ही बैंक है। जैसे हम लोग हम लोगों के यहाँ कौन सी बैंक है, आरबीआई है ना, जो कि पूरे बैंकों को कंट्रोल करती है। लोन की रेट क्या होगी, इंटरेस्ट रेट आपका क्या होगा, सारी चीज़ों का निर्धारण जो है आरबीआई करती है। तो इसी तरह से यूरोपियन यूनियन में जितने भी कंट्रीज पड़ते हैं ना, उनकी देखरेख कौन करता है, यूरोपियन सेंट्रल बैंक। तो आपको बस ये बताना है कि इन्होंने जो है इंटरेस्ट रेट को बढ़ा दिया है, very first time more than कितने साल के बाद इन्होंने इंटरेस्ट रेट में बढ़ा जो है बढ़ोतरी की है, इंक्रीज किया है। 10 साल, 11 साल, 12 साल या 13 साल। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्लीज़ वीवीआई मार्क कर लीजिए इसे। यहाँ से देख लीजिए, वेरी फर्स्ट टाइम जो है ये किया गया था, ये डेकेड हो चुका है, बहुत दिनों के बाद ये फाइनली किया गया है। तो ये अच्छी बात है कि 10 सालों के बाद जो है ये किया गया है, 10 से 11 साल के बाद इन चीज़ों को किया गया है, जिससे वहाँ के जो भी लोग हैं ना उनको बहुत बेनिफिट मिलने वाला है। और ये आखिरी बार जो है, जो यहाँ से आप देख सकते हो, highest rate since the creation of European euro जो है करंट करेंसी 1999 में की गई थी और उस समय इसे बढ़ाया गया था। तो ये बहुत बड़ी बात है कि फाइनली इसको बढ़ा दिया गया है। बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर, जो कि आपके सामने ये रहा। रिसेंटली आपको बताना है कि कहाँ पर विधानसभा का सत्र शुरू हो रहा है। इनवैलिड क्वेश्चन, एग्जाम में इस तरह के क्वेश्चन नहीं आते हैं।
अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे, उससे पहले आपको बता दूं ARMY PUBLIC SCHOOL के नोट्स के लिए आपको चार सौ निन्यानवे रुपये ही पे करने हैं। इसमें आपको क्या मिल जाएगा, नोट्स के साथ साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी मिल जाएगा, जो आखिरी समय में बिल्कुल रामबाण की तरह इलाज आपका ये होगा आपके प्रॉब्लम का। तो चार सौ निन्यानवे रुपये में आप जो है ARMY PUBLIC SCHOOL के नोट्स और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर दोनों अवेल कर सकते हैं। Secondly, if you are interested in only previous year question paper then do hundred rupees transaction. और आपको यहाँ से देखिए मेरी ईमेल आईडी और इंस्टा आईडी दिख रही होगी, प्लीज़ कॉन्टैक्ट, जिनको ज़रूरत है नीडी पीपल वो कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। Russia in which country unveil first highway bridge. Highway bridge जो है किस कंट्री के साथ रसिया ने बनाया है, चाइना, मंगोलिया, जॉर्जिया या कजाकिस्तान। तो इसका जो राइट आंसर होगा रसिया चाइना, बिल्कुल दोनों के यहाँ डिक्टेटरशिप है और दोनों आगे बढ़ रहे हैं। यहाँ से हाईवे की आप फोटो भी देख सकते हो, एक लॉरी यहाँ से गुजर रही है, लॉरी यानी कि ट्रक। आगे बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। रूस के साथ जो कंट्री है उसने अपने बॉर्डर पर फेंसिंग शुरू कर दी है। कौन सा कंट्री है जो कि देखिए फेंसिंग मतलब होता है आप जो है किनारे में जो देखना आप घर बनाते हो तो ऊपर में तार वगैरह दे देते हो ताकि कोई आ ना सके, तो इसी को बोलते हैं फेंसिंग। बॉर्डर पे फेंसिंग का मतलब यही होता है। नॉर्वे ने किया है, लातविया ने किया है, फिनलैंड ने किया है या अजरबैजान ने ये काम किया है। तो देखिए इसका जो राइट आंसर होगा फिनलैंड। और बहुत उम्मीद जताई जा रही थी कि यूक्रेन के बाद ना फिनलैंड पे ऑस्ट्रे ये जो रसिया है वो अटैक कर दे, लेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं है क्योंकि यूक्रेन में ना रसिया को बहुत नुकसान हो गया है। और पिछले सीएसबी का एग्ज़ाम जब हो रहा था तब से रसिया युद्ध चल रहा है और दूसरी सीएसबी की एग्ज़ाम आ चुकी है आर्मी स्कूल की, लेकिन ये युद्ध खत्म नहीं हुआ है। दिस वॉर इज स्टिल चल रही है, ये बातें हो रही है यहाँ पे। फिलहाल बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन इज आपको बताना है अटल टनल, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा इस बात को। रोहतांग में ये किया गया है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में। आपको बताना है कि इस ये जो दौरा है इसके दौरा अटल टनल को देखने के लिए कौन जाने वाले हैं। तो इसका जो राइट आंसर है रामनाथ कोविंद। लेकिन देखिए मुझे नहीं लगता ये क्वेश्चन पूछा जाएगा। क्वेश्चन आपसे ये पूछा जाएगा अटल टनल जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में, ये अटल टनल जो बनाया गया है वो कहाँ बनाया गया है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा जाता है। तो इन चीज़ों को ध्यान में रखिए। और ये जो रोहतांग है ये कहाँ है, हिमाचल प्रदेश में, इस बात का खास ख्याल रखिएगा। HP is the right answer. बढ़ेंगे अगले क्वेश्चन की ओर। बीजेपी प्रेसिडेंट जेपी नड्डा जो है भा जो बीजेपी को जानू, ठीक है ना, नो बीजेपी इनिशिएटिव इन्होंने स्टार्ट करा है, वो कितने कंट्रियों के साथ बात करेंगे, याद रखिए बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सोलह, ग्यारह, तेरह या अठारह। तो देखिए ये जो है टोटल तेरह कंट्रीज से मिलेंगे जेपी नड्डा और बीजेपी की जो भारत जोड़ो या फिर जो भी इनका अभियान है नो बीजेपी वाले प्लान को ये आगे बढ़ाएंगे। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। Cross border bus services between India and किस कंट्री के साथ में दो साल के बाद फिर से जारी की गई है। देखिए चाइना हम लोगों का दुश्मन है, भूटान ठीक है, भूटान के साथ हम लोग की अच्छी फ्रेंडली रिलेशन है, बांग्लादेश के भी साथ है और नेपाल के साथ थोड़ा थोड़ा अभी गड़बड़ हुआ था तो, लेकिन इसका जो राइट आंसर होगा देख लीजिए, बांग्लादेश और इंडिया। भूटान तो भूटान के सारे चीज़ों को हम लोग देखते हैं, लेकिन बांग्लादेश और इंडिया जो है ना, दोनों मिलकर बहुत सारे चीज़ों पे आगे बढ़ रहे हैं, तो हम लोगों ने फिर से बस सर्विस जो है शुरू कर दी है। आगे बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। विच स्टेट और UT government to collaborate with Denmark to improve water supply air quality. देखिए एयर क्वालिटी और वाटर क्वालिटी को ठीक करने के लिए जो है डेनमार्क किस राज्य के साथ जो है मिलेगा, तो इसका जो राइट आंसर है वो है डी। ये जो है दिल्ली को डेवलप करने के लिए स्वच्छ हवा और स्वच्छ पानी के लिए जो है जो भी इनके पास टेक्नोलॉजी है वो ट्रांसफ़र की जाएगी दिल्ली को, दिल्ली को बताया जाएगा। अगले क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ेंगे। एक्चुअली एक्चुअली ये आखिरी क्वेश्चन है और द क्विक पॉइंट्स है जिसमें तीन क्वेश्चन है। प्लीज़ पेन पेपर पे इसे नोट डाउन कर लीजिए, चाहो तो स्क्रीनशॉट आप यहाँ से ले सकते हो। देखते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। रिसेंटली विच कंट्री, देखिए जो ऐसी कौन सी कंट्री है जिन्होंने पाँच डे का जो है वीक कर दिया है। इन्होंने कर दिया कि हमारे यहाँ बिजली नहीं है, पंखा नहीं है चलेगा ना, बल्ब जल पाएगी, एनर्जी क्राइसिस चल रहा है, और ये है हमारा अपना पड़ोसी, अपना छोटा भाई भिखमंगा पाकिस्तान। और नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर हम लोग बढ़ते हैं। देखिए कौन से स्टेट से ना स्कल्पचर जो है रिकवर्ड किया गया ऑस्ट्रेलिया से एंड यूएसए से, तो इसका जो राइट आंसर है ये हो जाएगा Tamil Nadu. Recently Iran and which country rejects Indian tea. Taiwan ने कहा कि इंडिया के क्वालिटी जो है टी की स्टैंडर्ड नहीं है। ईरान और इसके साथ साथ ताइवान ने क्या कर दिया, बोल दिया कि अपने चाय वापस ले जाओ, ये चाय पीने लायक नहीं है। शर्मिंदगी की बात है लेकिन सच्चाई है, कड़वी है लेकिन सच है। तो फिलहाल के लिए इतना ही रहेगा, वीडियोज़ और भी आती रहेगी। आप लोगों से रिक्वेस्ट है, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटे का बटन दबा देना है आपको। थैंक यू सो मच, जय हिंद।